Hello friends, Jagruti's veg food में आपका स्वागत है और मैं हूँ जागृति भट्ट। आज हम देखेंगे cauliflower को कैसे अच्छे से क्लीन करके आ, उसकी अच्छे से सफाई करके कट करके हम इसे फ्रीज़ में ज़्यादा दिन तक कैसे store करें। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो हमें cauliflower एकदम वाइट वाला cauliflower चाहिए। येलो वाला जो cauliflower होता है वो बिल्कुल अच्छा नहीं होता है फ्रेंड्स, बिल्कुल अच्छा एकदम वाइट वाला cauliflower होता है। तो उसके पत्ते वगैरह हमने निकाल लिया, आप देख सकते हैं इस तरह से। अभी ये बड़े बड़े फ्लावर्स जो है इससे हम इस तरह से अलग कर लेंगे ताकि बीच में जो भी कीड़े वगैरह हैं तो वो हमें दिख जाए और निकल आए। तो देखो ये अच्छे से हमने इस तरह से काट लिया। इस तरह से काटने से store करने में भी, फ्रिज में रखने में भी आसानी होगी फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हल्दी, नमक और पानी लिया है। तो बड़े से बाउल के अंदर हम पानी डाल देंगे, उसमें हल्दी और नमक डाल देंगे। तो देखो ये डाल दिया। अच्छे से मिक्स करने के बाद बड़े-बड़े जो हमने टुकड़े काटे हैं उसे अच्छे से इसके अंदर डाल के मिक्स कर लेंगे। जो भी कीड़े वगैरह हैं वो आसानी से ऊपर आ जाएँगे। जो भी कचरा है वो निकल आएगा। आप देख सकते हैं कचरा बिल्कुल निकल आया है। और ये जो लगा हुआ है इसे हम अच्छे से चप्पू की मदद से साफ़ कर लेंगे। तो देखो इस तरह से जो यहाँ से थोड़ा गल गया है उसे चप्पू से ज़रूर निकाल ले, नहीं तो वहीं से फ्लावर्स जो है हमारे बिगड़ना शुरू होंगे, ज़्यादा दिन तक रहेंगे नहीं। तो सफाई बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंड्स। तो अभी ये साफ़ सुथरे हो गए। अभी इसे किसी स्टील की बर्तन, जाली वाले बर्तन में रखकर पूरा पानी निकल जाने के बाद हम इसे फ्रीज़ में store करेंगे। तो बिल्कुल उसी तरह से मैं यहाँ पे छोटे टुकड़ों में काटूंगी। cauliflower की सब्ज़ी मैं अभी तुरंत ही बनाऊंगी। तो यहाँ पे बिल्कुल हल्दी नमक डाल के पानी के अंदर छोटे-छोटे टुकड़े हम काट लेंगे। और इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े काट कर इसे दो मिनट तक ऐसे ही इसे पानी में रहने देंगे। दो मिनट के बाद हम देखेंगे जो भी कीड़े वगैरह अंदर से होंगे वो बाहर आ जाएंगे, ऊपर आ जाएंगे, तो उसे हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से जितनी ज़रूरत है आपको उस हिसाब से छोटे टुकड़ों में काट ले। तो देखो ये छोटे टुकड़ों में काट लिया, अभी अच्छे से मिक्स कर लिया। और जो भी दो मिनट के बाद जो भी कीड़े हैं निकल आएंगे।
तो चम्मच की मदद से हम निकाल लेंगे। तो देखो ये निकल आया है अभी। तो इस तरह से जितने भी कीड़े वगैरह हैं निकल आए, उसे आप निकाल लें और इसे दूसरे पानी से अच्छे से वॉश करके इसकी सब्ज़ी बनाएँ। तो फ्रेंड्स,
आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.